तो दोस्तों, आज मैं आपको 2019 में आई my soul to keep नाम की एक फिल्म को एक्सप्लेन करूंगा। इस मूवी को डायरेक्ट किया है अजमल अहमद ने। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत होती है इलाई नाम के एक बच्चे को दिखाते हुए, जो कि अपने स्कूल में एक स्पीच दे रहा होता है। वो ये मानता है कि उसके घर के बेसमेंट के अंदर एक मॉन्स्टर रहता है। वो ये भी मानता था कि वो मॉन्स्टर इलाई की सोल को चाहता है, क्योंकि वो ऐसा करके और भी ज्यादा ताकतवर हो जाएगा और कल को अगर वो गायब हो जाए तो वो उसके किसी भी क्लासमेट के पीछे भी आ सकता है। ये सुनकर उसके सभी क्लासमेट्स बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं, लेकिन उसकी टीचर उस पर विश्वास नहीं करती। लेकिन वहां पर ईलाई के दो दोस्त सैम और हिलरी दोनों उस पर विश्वास करते थे। ईलाई के मॉम डैड ईलाई के इस डर को खत्म करने की कोशिश में थे, क्योंकि वो उससे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे। इसके लिए वो एक डॉक्टर के पास भी जाकर उसे ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो डॉक्टर खुद नहीं समझ पाती कि आखिरकार उसके साथ में हुआ क्या है। लेकिन ईलाई की एल्डर सिस्टर एमिली उसे पसंद नहीं करती थी, तो वो उसे बचाने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखाती। स्कूल में अब हिलरी उससे आकर बात करती है कि उसे खुद भी कुछ अजीब सी आवाज़ें आती हैं जिसे सुनकर वो डर गई है। अब ईलाई के डैड उसको ये समझाते हैं कि BURGLARY वाली स्टोरी एक झूठ थी जिसे उसके डैड ने बताया था और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं होती, लेकिन ईलाई इस चीज़ को नहीं मानता। अब ईलाई अपने दोस्त के साथ में था कि तभी वहां पर हिलरी आती है और अपने साथ एक न्यूज़पेपर लेकर आती है, जिसके अंदर वो उसको एक आर्टिकल दिखाती है जहां पर पुलिस ने कई साल पहले आर एल BURGLARY नाम के एक आदमी को अरेस्ट किया है, लेकिन आर एल BURGLARY ने कुछ ही दिन में वहां पर सुसाइड कर लिया था एंड उसकी मौत आग में जलने के कारण से हुई थी। अब ये दोनों ये नहीं समझ पाते कि आखिर वहां पर आग लगी कैसे, लेकिन वो इतना तो समझ जाते हैं कि जो मॉन्स्टर ईलाई को डरा रहा है वो शायद यही है। अब वो दोनों इस बारे में पता करने निकल पड़ते हैं। ये दोनों एक बूढ़े आदमी से मिलते हैं जहां पर वो बूढ़ा आदमी उन्हें वहां पर एक पुराना सेल दिखाता है और ये बताता है कि वो सेल एक ऐसी जगह है जहां पर वो BURGLARY वहां पर बच्चों को लाके मार देता था। वो बूढ़ा अब ईलाई को एक स्टोन उठाकर उसके अंदर फेंकने को कहता है। वो ये कहता है कि वो जब उस पत्थर को अंदर डालेगा तो उसे गिरने की कोई भी आवाज नहीं आएगी, लेकिन वैसा कुछ भी नहीं होता। ईलाई जब उस स्टोन को अंदर फेंकता है तो उसकी आवाज आती है। ईलाई ये समझ जाता है कि वो बूढ़ा आदमी झूठ बोल रहा है, इसलिए वो उदास होकर वहां से चला जाता है। अब ईलाई अपने दोस्त के साथ में घर पर वापस आता है तो उसको वही पत्थर दिखता है जिसे उसने फेंका था। वो ईलाई की बेसमेंट में जाता है। अब वो इसको देखकर बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं। उन्हें वहां पर एक होल भी दिखाई देता है जिसके अंदर से बहुत सारा धुआं निकल रहा था और तभी ईलाई उस बॉल को उठाकर उस होल में फेंकता है और जब वो बॉल को वहां पर फेंकते हैं तो उस बॉल की कोई भी आवाज नहीं आती और वो बॉल गायब हो जाती है।
ये दोनों ये देखकर बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं, जिससे सैम वापस अपने घर चला जाता है। अब उसी रात इलाई के पेरेंट्स जो होते हैं वो डिनर पर जा रहे थे और घर की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज वो एमिली को देकर जाते हैं। लेकिन यहाँ पर होता यह है कि पेरेंट्स के जाने के बाद में एमिली इलाई को ऐसी सिचुएशन में अकेला छोड़कर अपने बॉयफ्रेंड के साथ में घूमने चली जाती है और वो इलाई का फोन भी अपने साथ में ले जाती है ताकि इलाई अपने माँ बाप को कांटेक्ट करके इस बारे में उन्हें ना बता पाए। जिससे होता यह है कि इलाई अपने घर में बिल्कुल अकेला हो जाता है और कुछ ही देर के बाद में घर की सारी लाइट्स चली जाती हैं। अब उसके पास में सैम को वॉकी टॉकी के थ्रू कांटेक्ट करने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था। वो डरते हुए अंदर जाता है और तभी उसे ये रियलाइज होता है कि एमिली ने उसके वॉकी टॉकी को बेसमेंट में फेंक दिया है। अब इलाई किसी तरह से उस बेसमेंट के अंदर जाता है। दूसरी तरफ इलाई के फोन पर उसके मॉम डैड के मैसेजेस आते हैं, लेकिन एमिली उनके मैसेजेस का रिप्लाई करती रहती है ताकि उसके मॉम डैड को शक ना हो जाए। अब इलाई यहाँ पर बेसमेंट के अंदर रहता है ताकि किसी तरह वो वॉकी टॉकी को ले सके और खुद को बचा सके, लेकिन वो मॉन्स्टर अब इलाई के पीछे लग जाता है और उसका पीछा करने लगता है। वो मॉन्स्टर गेट से बाहर आने की कोशिश करता है, लेकिन क्योंकि इलाई के पास में टॉर्च थी जिसके चलते वो बाहर नहीं आ पाता, यानी कि ये मॉन्स्टर लाइट को झेल नहीं सकता था। इलाई अब घर से बाहर भाग जाता है और सैम से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन बाहर भागते हुए उसको रास्ते में हिलरी दिखती है। हिलरी उसको ये बताती है कि उसे उस घर के अंदर नहीं जाना चाहिए जो कि वहां पर खड़ी थी। जब इलाई हिलरी पर टॉर्च मारता है तो उस लाइट से दूर जाने की कोशिश करती है और ऐसा होते हुए देखकर वो समझ जाता है कि वो हिलरी नहीं है बल्कि वो मॉन्स्टर है। तभी उसे सैम की आवाज वॉकी टॉकी के जरिए आती है, जिसको क्लियरली सुनने के लिए इलाई अंदर भाग जाता है। इलाई सैम से कांटेक्ट कर कर उसको ये बताता है कि वो BURGLARY मॉन्स्टर उसके पीछे है। अब इलाई सैम को ये सब बातें पुलिस को बताने के लिए कहता है एंड सैम ऐसा ही करता है, लेकिन तभी इलाई इस भूत से डरकर अपने बेडरूम में चला जाता है। अब वो अपने एक डिवाइस पर जिस पर कैमरा लगा हुआ था उसके ऊपर एक फ्लैश लाइट लगाता है और वो उस डिवाइस की मदद से मॉन्स्टर के ऊपर फ्लैश मारकर उससे बचने की कोशिश में लग जाता है। उस फ्लैश लाइट की मदद से उस भूत को काफी ज्यादा चोट पहुंचती है और वो मॉन्स्टर उसी होल के अंदर चला जाता है जहां पर उसे देखा गया था और इसके बाद सारी की सारी लाइट्स वापस आ जाती हैं। अब उसको ऐसा लगता है कि फाइनली उसका पीछा BURGLARY मॉन्स्टर से छूट गया है एंड अब वो आजाद है। वो सैम को बताता है कि उसने फाइनली मॉन्स्टर को हरा दिया है, लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि उसके घर की लाइट्स कुछ ही देर बाद वापस चली जाती है और उस होल के अंदर से वो ब्लैक शैडो निकल कर आता है और इलाई के उस डिवाइस को तोड़ देता है। वो अब धीरे धीरे इलाई के पास आने लगता है कि तभी वहां पर सैम अपनी साइकिल से पहुंच जाता है। वो वहां पर सैम को ढूंढने लगता है लेकिन वो कहीं पर भी नहीं मिलता।
सैम पूरे घर में ढूंढता है और फाइनली सैम को इलाई मिल जाता है, लेकिन सैम के पहुंचने तक इलाई की मौत हो चुकी थी। एंड अब वहां पर पुलिस भी आती है और उस जगह को इन्वेस्टिगेट करने लगती है। तभी ईलाई के मॉम एंड डैड एंड उसकी बहन एमिली भी पहुंच जाती है और वो इस सिचुएशन को देखकर काफी घबरा जाते हैं। उसके मॉम एंड डैड काफी ज्यादा रोने लगते हैं और इस सदमे को झेल नहीं पाते। ईलाई के लिए सिर्फ उसके पेरेंट्स नहीं बल्कि सैम भी बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाता है कि तभी उसके वॉकी टॉकी पर ईलाई की आवाज आती है। उसकी आवाज मानो किसी दूसरे डायमेंशन से आ रही हो और वो ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी my soul to keep film की कहानी। तो बात करें इस मॉन्स्टर के बारे में तो ये लाइट से काफ़ी ज़्यादा डरता है। एंड मुझे लगता है कि वो जो आर एल BURGLARY वाला इंसान था उसने सुसाइड कर लिया और वो इस डार्कनेस डीमन में कन्वर्ट हो गया। एंड उसका शौक पहले से ही बच्चों को मारने का था, इसलिए वो बच्चों पर ही अटैक करता था। और एंड में मुझको ये लगता है कि ईलाई की सोल उसी जगह पर ट्रैप्ड है जहां पर वो बच्चों को मारा करता था। तो यहाँ पर एक उम्मीद तो जागती है कि उसको बचाया जा सकता है, लेकिन मूवी का एंड एक क्लिफ हैंगर की तरह छोड़ दिया गया है। ये फिल्म एक लाइट horror मूवी है और अगर इसकी एंडिंग थोड़ी सी और इंक्रीज करी जाती तो ये काफ़ी अच्छी बन सकती थी। और दूसरा, इस मूवी के अंदर ये भी दिखाने की कोशिश करी गई है कि अपने बच्चों को इस तरह से अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। लाइक यहाँ पर उसकी एल्डर सिस्टर एमिली उससे काफ़ी ज़्यादा नफरत करती थी विदाउट एनी रीज़न। अगर वो उसका ध्यान रखती तो शायद से आज ईलाई जिंदा होता। एंड यहाँ पर पेरेंट्स को भी इस तरह से छोड़कर जाना नहीं चाहिए था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।